हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको old t-shirt se fancy bra panty set बनाना बताऊंगी। T-shirt के फ्रंट भाग से हम पैंटी बनाएंगे और बैक पार्ट से हम ब्रा बनाएंगे। हम बैक पार्ट को कट कर लेंगे। आप इस टाइप से किसी भी size का bra panty set बना सकते हो आसानी से। आप वीडियो को लास्ट तक देखना और स्किप मत करना, नहीं तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा। इस तरह से हम ये नीचे वाला भाग अलग निकाल देंगे, इसको हम बेल्ट बनाने में यूज़ करेंगे। इस नाप से मैं बना रही हूँ तो ये 32 से लेकर 38 की लेडीज़ को आ जाएगा आसानी से। और अब हमको फोल्ड करना है कपड़े को और हमको चार स्क्वायर पीस निकालना है कपड़े के। इस तरीके से मैं इसको कट कर देती हूँ। हमारा साढ़े सात इंच का स्क्वायर पीस निकलेगा। अगर आपका size ज़्यादा है तो आप आठ इंच का निकालें। और इस तरीके से साढ़े सात इंच का स्क्वायर पीस हम निकाल लेते हैं चार। इस तरीके से आप किसी भी size का bra panty set बना सकते हो। और इस तरीके से हम कट कर देते हैं। हम चारों पीस को अलग कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये हमने चारों पीस को काट के अलग कर लिया है। अब हम इसको फोल्ड करके हम ढाई इंच हम नापेंगे और यहाँ से सीधा निशान लगा देंगे और इस निशान को हम कट कर देंगे और बाद में सिल देंगे। तो ऐसा कुछ शेप बनकर आएगा। इस तरीके से यहाँ पे मैं कट कर देती हूँ। हमें ऐसा चारों टुकड़े के साथ करना है। ये हमने चारों भाग के साथ इस टाइप से हमने कट लगा दिया है और हमको सीधी सीधी मशीन फेरना है चारों में। और अब हमको डोरी बनाना है, ब्रा की डोरी। तो हम ये स्लीव का भाग है T-shirt का, इसका फोल्डिंग वाला भाग हम निकाल लेंगे और इस तरीके से दोनों स्लीव का भाग हम निकाल लेंगे और इसको हम फोल्ड करके पतली डोरी बना लेंगे। आपको जितनी लंबी डोरी चाहिए आपकी पुरानी ब्रा से आप नाप सकते हो डोरी की लंबाई। इस तरीके से मैंने ये सिल लिया है। अब इस तरीके से पहले सीधा भाग रख लिया है हमने। अब उस पे हम डोरी रखेंगे और ये एक उल्टा भाग रखेंगे इस तरीके से, और यहाँ से यहाँ तक हमको सिलाई लगा देना है। बाद में हम इसको मोड़ कर हम कोना निकाल लेंगे और इस तरीके से बाद में इसका सेब आएगा। इसी तरीके से हमें दूसरी वाले भाग से करना है।
इस तरीके से करके हम इसको बीच में जॉइंट कर देंगे। मैं आपको सिलाई करके नहीं दिखा रही क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरीके से हमको सिलना है। आप इस तरीके से सिल सकते हो। इस तरीके से ये मैंने यहाँ से फोल्ड कर दिया था इस तरीके से, और इसको मैंने ओपन कर दिया। यहाँ पे भी मैंने सिलाई लगा दी है। दो इंच का कपड़ा लेकर हमने इसमें सिलाई लगा दी है। अब ये T-shirt का नीचे वाला भाग हमने लिया हुआ है जो पहले काट लिया था। थर्टी टू इंच का नाप लेना है तो हमें ट्वेंटी एट इसकी हमने लंबाई ली है और एक छोटा कपड़ा लेंगे पाँच इंच का और तीन इंच की इलास्टिक, और इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर देंगे और इसके अंदर हम रबड़ डाल देंगे इलास्टिक और यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे और इस तरीके से हम सेंटर पॉइंट निकालेंगे इसका और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई लगा देंगे, अच्छे से मोड़ देंगे। यहाँ से भी हम अच्छे से मोड़ देंगे ताकि फिनिशिंग आए। और फिर इसके बाद हम इसको इस तरीके से रख के और ये इलास्टिक अंदर डाल के यहाँ पे हम सफाई से हम अटैच कर देंगे इस तरीके से। और उसके बाद हम डोरी भी लगा देंगे। किस तरह लगाना है मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे लेस लगा देंगे फैंसी दिखने के लिए और इस तरीके से मैंने यहाँ पे लेस लगा दी है। और बैक पे मैंने इस तरह से मैंने लेस लगाई हुई है और यहाँ पे मैंने कमर में डोरी अटैच की हुई है और इस तरीके से मैंने इलास्टिक लगा दी है यहाँ पे। और इलास्टिक के सेंटर से हमको साइड में नाप कर चार इंच से मैंने यहाँ पे डोरी अटैच कर दी है। दोनों साइड से मैंने चार इंच नाप के डोरी अटैच कर दी है। और अगर आपकी डोरी छोटी बड़ी हो, आप पुरानी अपनी ब्रा से नाप लें, अगर बड़ी हो तो छोटी कर दें इस तरीके से। कमर में भी अगर ढीला हो तो यहाँ से हम दबा सकते हैं, किसी भी size का हम इस तरीके से बना सकते हैं। अब हम पेंटी बनाएंगे। ये T-shirt का आगे वाला भाग है, इससे हम पेंटी बनाएंगे। हम अपनी पेंटी नाप वाली हो उसको इस पे रख के देखेंगे, इसकी लंबाई फिक्स है तो फोल्ड इलास्टिक के लिए फोल्ड करने के लिए हमें अलग से कपड़ा लगाना होगा इसमें, तो हम उसकी अलग से कटिंग करेंगे। इस तरीके से हम रख देंगे और यहाँ से नाप कर हम यहाँ से इसकी इस तरीके से शेप के अनुसार हम इसकी कटिंग कर देंगे। इस तरीके से आप किसी भी size की पेंटी बना सकते हो। मेरे चैनल पर old clothes reuse की बहुत सारी वीडियोस हैं, आप देख सकते हो। ओल्ड T-shirt से मैंने फ्रॉक बनाई है और मास्क बनाया है, आप देख सकते हो। ओल्ड जीन्स से मैंने कुर्ती बनाई हुई है और वो भी आप देख सकते हो। बैग और पर्स भी बनाया हुआ है। इस तरीके से हमने कटिंग कर दी है। अब हम इसका फ्रंट पार्ट लेंगे। फ्रंट पार्ट में आगे से हम कटिंग करेंगे पेंटी के फ्रंट पार्ट में। आप अंदाज से कटिंग कर दें।
और हमें ये जो T-shirt का प्रिंटेड भाग है वो अंदर की ओर करना है और जो प्लेन भाग है वो हमको बाहर की ओर करना है। इस तरीके से हमने कटिंग कर दी है। अब यहाँ पे हम अच्छे से फोल्ड करके हम मशीन से इसमें फोल्ड कर देते हैं और यहाँ पे हम अंदर से सिलाई लगा देंगे। और अब हमें फोल्ड करने के लिए कमर में कपड़ा चाहिए, यहाँ पे हम लेस भी अटैच कर देंगे। फोल्ड करने के लिए कपड़ा चाहिए तो जो कटिंग में जो स्लीव का कपड़ा बचा हुआ है उसको काट कर हम इसके अंदर लगाएंगे ताकि हमारी इलास्टिक फोल्ड हो पाए। इस तरीके से दोनों स्लीव को काट के हम कपड़ा निकाल लेते हैं। और कपड़ा कम पड़ेगा तो साइड में से भी हम कपड़ा निकाल कर इसकी कमर में लगा सकते हैं। इस तरीके से सारे टुकड़ों को जोड़कर और हम सिल देंगे और फिर हम इसमें इलास्टिक लगा देंगे। इस तरीके से सारे कपड़ों को हम जोड़ लेंगे और इस तरीके से हम पलटकर हम इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। मेरे चैनल पर blouse design, suit design, dress design और साड़ी रीयूज की प्लेलिस्ट है, आप देख सकते हो। इस तरीके से हमने सिल लिया है, आगे हमने लेस लगा ली है और इस तरीके से कमर में भी फोल्ड करके हमने सिल लिया है। और अब हमको इसमें इलास्टिक का नाप लेना है, तो हमारे जो नाप की पेंटी है उसका हम नाप लेंगे। तो यहाँ पे हम चौदह इंच ले लेते हैं और इसका डबल कर देंगे तो अट्ठाईस इंच का हम इलास्टिक की कटिंग कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मेरे चैनल पर ब्लाउज़, सूट कटिंग और stitching की कई सारी वीडियोस हैं, आप देख सकते हो, चेक कर सकते हो। इस तरीके से मैंने इलास्टिक लगा दी और साइड में सिल दिया है। आपको कुछ भी समझ ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। इस तरीके से ये हमारी बनके रेडी हो गई है डिज़ाइनर bra panty set. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी ये डिज़ाइन।